Very good evening to all my students. आज जो टॉपिक हमने करना है वो टॉपिक है communication and networking, introduction to email. Last time भी जब हमने एक टॉपिक किया था तो उसमें email आया था। मुझे पता है कि आप लोगों को नहीं पता होगा कि email क्या होता है, कैसे हम एक दूसरे को email भेजते हैं, लेकिन आज के टाइम में आपको ये पता होना चाहिए कि email क्या होता है और हम email को कैसे भेज सकते हैं। Email, email का जो ई है उसका मतलब है इलेक्ट्रॉनिक। तो ये चीज आपने हमेशा याद रखनी है कि ई स्टैंड्स फॉर इलेक्ट्रॉनिक। अब इसका काम क्या है, email का काम क्या है? email का काम होता है लोगों को मैसेज भेजना, लेकिन इसमें जिस चीज का हम इस्तेमाल करते हैं वो होती है इंटरनेट। email के द्वारा हम अपने मैसेज को कभी भी, कहीं पर भी, किसी भी इंसान को विद इन सेकेंड्स पहुँचा सकते हैं, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, चाहे वो अमेरिका में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, इंडिया में हो। आपको कुछ सेकंड ही लगेंगे अपना मैसेज उस तक पहुँचाने के लिए। जो हमारा email होता है उसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं? उसमें आप सिंपल मैसेज यानी कि टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं, उसमें आप वीडियोस भेज सकते हैं, उसमें आप इमेजेस भेज सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ टेक्स्ट मैसेज ही भेज सकते हैं। तो ये हमेशा याद रखना है कि अगर हम email का इस्तेमाल कर रहे हैं तो email में हम बहुत सारी चीजें हैं जो भेज सकते हैं। उन चीजों को हम भेजेंगे कैसे? उन चीजों को हम उसके साथ अटैच करके, यानी कि जो चीज हमने email में भेजनी है, जैसे कि आपने कोई फाइल भेजनी है, कोई फोटो भेजनी है, तो उन सब चीजों को हम उसमें अटैच करके जिस बंदे को हम भेजना चाहते हैं उसको भेज सकते हैं। लेकिन अब आपको ये तो पता चल गया कि email का काम क्या होता है। email का काम होता है मैसेजेस भेजना और जल्दी भेजना। लेकिन सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो ये पता होनी चाहिए कि email काम किस तरीके से करेगा। तो ये भी मैंने आपको बता दिया है कि वीडियोस, डॉक्यूमेंट्स, स्प्रेडशीट्स, ये सारी की सारी चीजें आप email से भेज सकते हैं। लेकिन email भेजने से पहले जो दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं वो चीजें ये हैं कि जिसको आप email भेज रहे हैं आपके पास उसका email एड्रेस होना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि अगर आप किसी को email भेजना चाहते हैं तो आपका खुद का email अकाउंट यानी कि email एड्रेस आपका भी होना चाहिए, तभी आप किसी को मैसेज भेज पाएँगे या किसी के द्वारा मैसेज को प्राप्त कर पाएँगे। तो बहुत ही सरल तरीके से हमें समझाया हुआ है कि email क्या है। आपने देखा होगा कि पहले के टाइम में, आजकल तो बहुत कम है कि हम एक दूसरे को चिट्ठियाँ लिखते हैं, लेकिन पहले के टाइम में क्या होता था कि हम क्या करते थे, अपना मैसेज चिट्ठियों के द्वारा दुनिया के या देश के किसी भी कोने में भिजवाते थे। लेकिन आज उसको किसने ओवरकम कर लिया है? email ने।
अब उन्होंने बताया है कि अगर email और पोस्टल में हम सिमिलैरिटी बताएँ, यानी कि बताएँ कि कैसे कैसे सेम है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहला है कि इन्होंने बोला है कि एड्रेस आपको चिट्ठी भेजने के लिए भी चाहिए और एड्रेस आपको email भेजने के लिए भी चाहिए, ठीक है। लेकिन इन जो दोनों एड्रेस है, इन दोनों एड्रेस में क्या होगा, फर्क होगा। अब क्या फर्क होगा? जो तो आपका पोस्टल एड्रेस होता है उसमें क्या होता है, आपकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, यानी कि जहाँ पे आप रहते हैं, ठीक है, वो जगह जहाँ पे आपका घर बना हुआ है। लेकिन email एड्रेस क्या होता है, email एड्रेस होता है आपका डिजिटल लोकेशन, क्योंकि डिजिटल यानी कि जो कंप्यूटर से है, तो फिर हमारे email के एड्रेस में और पोस्टल एड्रेस में यही फर्क है। जो आपका email का एड्रेस है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगा, Ashok Rastogi at Gmail dot com. बाकी जो पोस्टल एड्रेस है वो तो सबको पता ही है कि हमारे घर का एड्रेस कैसा होता है। दूसरी चीज जो इन्होंने बोली है कि जो हमारा पोस्टल, मतलब जो हमारी पोस्टल मेल है उसमें और उसमें क्या अंतर है, जो हमारी email है, जो हमारी पोस्टल मेल है यानी कि जो चिट्ठियाँ हैं वो हम पेपर और पेन का इस्तेमाल करके लिखते हैं, लेकिन जो हमारी email है उसको हम सीधा कंप्यूटर पे ही लिखते हैं, ठीक है, या फिर आप अपने मोबाइल पे भी लिख सकते हैं। उसके बाद है जो हमारी पोस्टल मेल है वो बसों के द्वारा, ट्रेन के द्वारा या फिर एयर के द्वारा जाती है एक जगह से दूसरी जगह पे। लेकिन जो हमारा email है उसके लिए हमें बस, ट्रेन, इन सब चीजों की जरूरत नहीं है। वो कैसे ट्रैवल करती है, डिजिटल फॉर्मेट में, यानी कि इंटरनेट का इस्तेमाल करते हुए हमारा email एक एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँचता है। और जो हमारी लास्ट चीज है वो है कि postal mail is brought up by postman and dropped into the letter box. जो आपकी चिट्ठी होती है वो क्या है, डाकिया लेकर आता है, लेकिन जो आपकी email है, email में ऐसा नहीं है। email में क्या होगा, जो लेटर बॉक्स है उसमें नहीं, पोस्टल में क्या होता है, लेटर बॉक्स में डाल के जाते हैं, लेकिन जो हमारा email है वो किसमें आता है, हमारे इनबॉक्स में। किसमें आता है?